नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपनी YouTube channel पर। तो दोस्तों Ptet College Allotment 2024 को लेकर दोस्तों स्टूडियो में बात करने वाले हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट के मेरे पास कमेंट आए थे, सर क्या फोर्थ लिस्ट आएगी, आएगी तो कब आएगी, और 5000 सीटों को लेकर इस वीडियो में बात करने वाले हैं। दोस्तों आपको बता दूँ अभी भी 5000 सीटें खाली हैं और जो नियम है वो मैं आपको बता देता हूँ। नियम ये कहता है दोस्तों कि अगर जो टोटल सीट हैं उसकी 2% सीटें भी खाली बचती हैं तो अगला राउंड निकाला जाता है। जैसे कि मान लीजिए तीसरी लिस्ट आ गई, उसके बाद अगर 2% से ज़्यादा सीटें खाली बची हैं, 2% सीटें खाली बची हैं, तो दोस्तों आपका अगला चरण यानी कि चौथा चरण जारी होगा। अगर चौथे चरण के बाद भी दो, 2% सीटें खाली बची हैं तो पाँचवीं लिस्ट आएगी। यानी कि दोस्तों आपकी अभी 5000 से ज़्यादा सीटें खाली हैं, टोटल 1.5 लाख सीटें हैं दोस्तों। यानी कि आपका दोस्तों यहाँ पर, अ, जो चौथी लिस्ट है वो बोर्ड जारी करेगा। अब चौथी लिस्ट कब आएगी वो इस वीडियो में आगे आपको जानकारी मिलेगी। Cut-off कितने नंबर कम होगी। काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको पहली लिस्ट में कॉलेज मिलने के बाद सेकंड और थर्ड लिस्ट में कॉलेज नहीं मिली है, तो उनको भी चौथी लिस्ट का इंतजार है। कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं इनको ना तो पहली, दूसरी, ना तीसरी अभी तक कॉलेज ही नहीं मिली है। इसके अलावा दोस्तों 4 वर्षीय बीएड, बीएससी बीएड में काफ़ी सारी सीटें हैं जो खाली चल रही हैं। ओवरऑल 5000 से ज़्यादा सीटें अभी दोस्तों रिक्त हैं। तो थर्ड counselling कल से शुरू होने जा रही है। आपको बता दूं दोस्तों कल से यानी कि सोमवार से आपकी थर्ड counselling चौथी लिस्ट के लिए करवाई जाएगी। बोर्ड की तरफ से दोस्तों जो आंकड़े जारी किए गए हैं उसमें अभी भी दोस्तों 22% सीटें खाली हैं। जी हाँ दोस्तों, 4640 सीटें तो आपकी सीधे तौर पर खाली रह गई थी जब आपका अलो-, अलॉटमेंट हुआ था दोस्तों तीसरी लिस्ट का। उसके बाद दोस्तों कुछ विद्यार्थी ऐसे जिनको कॉलेज दूर मिलने की वजह से उन्होंने एडमिशन नहीं लिया है। जो 19,856 विद्यार्थियों के रजिस्ट्रेशन हुए थे उसमें से काफ़ी सारे छात्रों ने एडमिशन नहीं कराया। 5000 से ज़्यादा सीटें हैं, लगभग 5200 के आसपास सीटें बताई जा रही हैं। तो दोस्तों सेकंड counselling के तहत दोस्तों जो रिक्त सीटें रह गई हैं उनको लेकर बोर्ड के अध्यक्ष ने भी दोस्तों बयान दिया था कि रिक्त सीटों को भरने का निर्णय बाद में लिया जाएगा। और कल से सोमवार से दोस्तों आपकी रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया, counselling प्रक्रिया शुरू होगी, जिसमें आप कॉलेज एडिट कर सकते हो और साथ में बोर्ड नए छात्रों को भी मौका दे सकता है 4 वर्षीय बीएड में। 2 वर्षीय बीएड में नहीं बल्कि 4 वर्षीय बीएड में सीटें अधिक खाली रहने की वजह से आपको दोस्तों इसमें बोर्ड की तरफ से मौका मिलेगा। यहाँ पर अब अगर बात करें दोस्तों तो ये देख सकते हैं पहले येलो कलर की जो लाइन आ रही थी वो उठा दी गई है। और यहाँ पर जो डायरेक्ट एडमिशन को लेकर काफ़ी सारे स्टूडेंट को लेकर दोस्तों मोटी फीस रकम मांगी जा रही है, उसको लेकर बोर्ड ने कहा है कि कार्यालय द्वारा किसी प्रकार का कॉलेज के अपने स्तर पर प्रवेश देने हेतु अनुमति अभी तक नहीं दी गई है। हालाँकि आपको बता दूं दोस्तों इसमें डायरेक्ट एडमिशन भी होते हैं, अगर सीटें खाली बचती हैं तो बोर्ड इसमें आपको दोस्तों डायरेक्ट एडमिशन का मौका देता है। यानी कि अगर आपने भले ही परीक्षा नहीं दी है, कल ही माफ़ कीजिएगा आपने परीक्षा तो दी है लेकिन आपने counselling भले ही नहीं कराई है, आपने परीक्षा दी है तो आप इसमें शामिल हो सकते हैं। इसके लिए डायरेक्ट एडमिशन का मौका मिलता है आपको।
अब दोस्तों कल से अपडेट है, देखिए अभी तो साइट पर कोई अपडेट नहीं है, लेकिन कल से सोमवार से आपकी तीसरी राउंड के लिए counselling शुरू हो सकती है और सितंबर के फर्स्ट वीक में दोस्तों आपको चौथी लिस्ट देखने को मिलेगी। चौथी लिस्ट के बाद दोस्तों आपकी पांचवी लिस्ट नहीं आएगी, ये आखिरी लिस्ट रहेगी। और साथ में आपको बता दूं दोस्तों इसमें Cut-off भी कम होगी क्योंकि इसमें सभी सीटों को भरा जाएगा, जितने भी छात्रों ने counselling कराई है सबको कॉलेज दी जाएगी। दोस्तों बीएससी बीएड में सीटें सबसे ज़्यादा खाली रह गई हैं दोस्तों, टोटल बाईस हज़ार से ज़्यादा सीटें थी और उन्नीस हज़ार छात्रों ने ही दोस्तों counselling कराई थी। उसमें से काफ़ी सारे छात्रों ने बाद में जो है बाईस हज़ार रुपये फीस जमा नहीं कराई है कॉलेज मिलने के बावजूद भी। तो दोस्तों ऐसे में बीएससी बीएड की सीटें सबसे ज़्यादा खाली चल रही हैं। बीए बीएड की लगभग आपकी सीटें भर चुकी हैं, कुछ सीटें खाली बची हुई हैं। दो वर्षीय बीएड में 500 से ज़्यादा सीटें अभी खाली बची हुई हैं पूरे rajasthan में। तो दोस्तों कल तक आपका या शाम को कैलेंडर आ जाएगा और कल से थर्ड counselling शुरू होने को लेकर अपडेट है। अधिक जानकारी के लिए दोस्तों आप यहाँ पर जो टोल फ्री नंबर है वो कॉलेज में कांटेक्ट करके आप भी पूछ सकते हैं। मैंने कॉल किया, उन्होंने बताया कि आने वाला जो सप्ताह है, जो आने वाला सप्ताह है उसमें आपकी थर्ड counselling शुरू होगी और चौथी लिस्ट के लिए आप भी कॉन्टैक्ट नंबर से कॉल कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं दोस्तों। और फिर दोस्तों अपनी यहाँ पर दोस्तों आप हेल्पलाइन नंबर भी दे रखे हैं, इनसे भी आप पूछ सकते हैं। तीसरी लिस्ट के लिए अगर बात करें, अभी भी काफ़ी सारे विद्यार्थी हैं जो रह गए हैं दोस्तों, जिनको कॉलेज मिलना बाकी है और जिन छात्रों को तीसरी लिस्ट में कॉलेज मिली थी उनकी प्रक्रिया भी पूरी हो चुकी है। तीस तारीख डेट निकल चुकी है दोस्तों, अब आज एक तारीख हो गई है, कल सोमवार है, तो कल से दोस्तों आपकी counselling होने की संभावना बढ़ जाएगी पीटीटी के लिए। तो सेकंड राउंड में दो वर्षीय बीएड में लगभग आपकी पूरी सीटें भर गई थी, लेकिन जब आपकी रिपोर्टिंग की बात आई तो काफ़ी सारे छात्रों ने रिपोर्टिंग नहीं कराई है, क्योंकि रिपोर्टिंग के बाद कुछ सीटें खाली रह जाती हैं और उसके बावजूद इसे साल केवल दो राउंड counselling के बाद भी अधिकांश सीटें भरना कीर्तिमान में शुमार हो गया। पीटीटी में दो वर्षीय बीएड में करीब सौ प्रतिशत सीटें भर चुकी थी, लेकिन इसमें दोस्तों सभी छात्रों ने रिपोर्टिंग नहीं कराई है। तीसरी लिस्ट के आधार पर भर चुकी थी दोस्तों, जब तीसरी लिस्ट आई थी, लेकिन बाद में अगर दो वर्षीय बीएड में बात करें तो एक लाख सात हज़ार सीटें हैं। हालांकि इस साल सीटें बढ़ी हैं दोस्तों, ये पुराने आंकड़े हैं, अब पाँच हज़ार सीटें बढ़ने के बाद और ज़्यादा सीटें हो चुकी हैं। तो दोस्तों थर्ड counselling कल से या आने वाले सप्ताह में शुरू होगी। साथ में दोस्तों आपको बता दूं चौथी लिस्ट आपकी जैसी counselling शुरू होगी, दो दिन, दो या तीन दिन counselling चलेगी। इसके बाद इसी सप्ताह में आपकी सात सितंबर से पहले चौथी लिस्ट है वो जारी हो जाएगी। बाकी दोस्तों अपडेट आते ही मैं आपको चैनल के माध्यम से अपडेट कर दूंगा, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें।